हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज का चैप्टर है नाइन, जिसका नाम है the accidental tourist और इसको लिखा है बिल ब्रायसन ने। इस चैप्टर में लेखक अपनी ही कहानी का वर्णन करते हैं, अपनी ही कहानी के बारे में, अपने एक्सपीरियंस के बारे में बता रहे हैं कि जब वो एक टूरिस्ट के तरह, एक ट्रैवलर की तरह जब ट्रैवल करते हैं तो किस तरीके से उन्हें छोटी छोटी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और वो परेशानियाँ ऐसी हैं जो एज अ नॉर्मल व्यक्ति के लिए कोई भी हार्डवर्क नहीं है, मतलब वो परेशानी परेशानी नहीं है, लेकिन उन्हें वो काम करने में बहुत दिक्कत आती है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाती है। तो सबसे पहले वो बताते हैं कि आजकल जो संसार है बहुत छोटा हो गया है, यानी कि डिस्टेंस जो है वो कम हो गया है, क्योंकि कुछ ही समय में हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, यानी यात्रा जो है हमारी और सुविधाजनक हो गई है। पर जो यात्रा करना सभी के लिए आसान हो ऐसा नहीं है, ख़ास तौर पे मेरे लिए। यहाँ वो बताते हैं कि उनके लिए यात्रा करना बहुत आसान नहीं है। तो इस चैप्टर में वो अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं कि जब वो ट्रैवल कर रहे होते हैं तो उनके साथ क्या-क्या परेशानियाँ बेसिकली होती रहती हैं और वो उन्हें कितनी परेशान करती हैं। तो यहाँ ऑथर बताते हैं कि किस तरीके से जो छोटे-छोटे काम हैं जो हर एक व्यक्ति आसानी तरीके से उनको कर सकता है, वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा कठिन है। मतलब कि जब भी वो उस काम को करते हैं तो उन्हें कोई ना कोई परेशानी हो जाती है या तो वो काम गड़बड़ हो जाता है। तो वो बताते हैं कि अगर मैं सिनेमा घर में जाता हूँ तो मैं हमेशा वहाँ वॉशरूम ही ढूंढते रह जाता हूँ, उन्हें वॉशरूम ही नहीं मिलता। फिर उससे बताते हैं कि वॉशरूम ढूंढते ढूंढते वो एक पतली सी गली में सेल्फ लॉकिंग डोर के अपोजिट साइड जो है अपने आप को पाते हैं। फिर उसके साथ ही वो बताते हैं कि जब वो होटल में जाते हैं तो वहाँ जाके कई बार अपना रूम नंबर ही भूल जाते हैं, तो बार बार रिसेप्शन पे जाके वो अपना रूम नंबर ही पूछते रहते हैं। तो वो कहते हैं कि ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं हर जो व्यक्ति इसी तरीके से कर सकता है, वो मेरे लिए बहुत टफ साबित हुई हैं और ये मुझे ईज़िली कंफ्यूज्ड कर देती हैं। अब जो ऑथर हैं यहाँ अपने एक इंसिडेंट के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से वो सोच रहे होते हैं कि शायद ही मैं, मुझे याद नहीं कि कब मैं अपनी फैमिली के साथ कहीं यात्रा पे गया हुआ हूँगा। तो वो यही सोच रहे होते हैं क्योंकि वो अकेले ही यात्रा करना पसंद करते हैं, अपने परिवार के साथ बहुत कम। तो वो बोलते हैं कि हम ऐसे ही अपनी फैमिली के साथ एक यात्रा पर जा रहे थे। वो कहाँ जा रहे थे? इंग्लैंड के लिए रवाना हो रहे थे एक वीक के लिए। अब वो बताते हैं कि उनकी फैमिली और वो बोस्टन में लोगान एयरपोर्ट पर पहुँचते हैं और वहाँ जांच के लिए यानी कि यानी कि अपनी वो चेकिंग करवा रहे होते हैं। फिर अचानक से जो लेखक है उन्हें याद आता है कि उन्होंने recently British Airways flyer programme में पार्टिसिपेट किया है और उसमें उन्हें एक कार्ड मिला है। और उन्हें ये भी ध्यान होता है कि उस कार्ड को उन्होंने अपने बैग में डाला था, जो कि उनके गले के गर्दन पर लटक रहा था, यानी कि गले में वो बैग होता है। फिर वो कहते हैं कि यहीं से जो है मेरी परेशानी शुरू हो जाती है। ऑथर बताते हैं कि किस तरीके से अब वो बैग को खोलने की कोशिश करते हैं। बैग की ज़िप जो है जैम हो जाती है और उसको बहुत खींचने की और मतलब कि परेशान हो जाते हैं। वो परेशानी उनके फेस पे भी दिखाई दे रही होती है और वो सोच रहे होते हैं कि खुल जाए खुल जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग भी वहाँ खड़े होते हैं। बहुत ईजी तरीके से पहले खोलते हैं, वो नहीं खोलते, फिर गुस्से में आके खूब झटके से उसे अचानक से खींच देते हैं और ज़िप जो है उखड़ के बाहर आ जाती है और ज़िप टूटने की वजह से बैग की पूरी एक साइड जो है खुल जाती है और अंदर की उस बैग की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो बाहर आ जाती हैं। और उस बैग में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें हैं न्यूज़पेपर की कटिंग, लूज़ पेपर्स, तम्बाकू, पासपोर्ट और अंग्रेज़ी पैसे और कुछ फिल्म्स। और वो बताते हैं कि वो इस तरीके से बिखर जाती हैं जो कि लगभग टेनिस कोर्ट के आकार का हो, मतलब सब जगह बिखर जाती हैं, जैसे जितने एरिया में बिखरती है वो एक टेनिस आकार का होता है। और उसे बहुत शर्म आ रही होती है कि उसका सारा सामान ज़िप टूटने की वजह से बैग से बाहर निकल गया, क्योंकि उसका सामान जो है अब पूरा बिखर चुका है लेखक का, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। अब अब वो देखता है कि नीचे जो है उसके सिक्के अलग थलग आवाज़ें कर रहे हैं और तम्बाकू जो है वो जिस डिब्बे में होती है उसका ढक्कन खुल जाता है और वो ऐसे पागलों की तरह डिब्बा उस तम्बाकू का खुल के बिखरा पड़ा होता है, जा रहा होता है। फिर इसी तरीके से वो चिल्लाता है मेरा तम्बाकू मेरा तम्बाकू, पर फिर उसे एक सोच आती है, वो सोचता होता है कि इस तम्बाकू के लिए मुझे इंग्लैंड में बहुत सारे पैसे देने पड़ेंगे, यानी कि वहाँ वो एक्सपेंसिव होगी, वो ख़रीद नहीं पाएगा। और वो इतने ही ये सोच रहा होता है, चिल्लाता है कि मेरी उंगली मेरी उंगली, क्योंकि ज़िप खोलने के चक्कर में उसकी उंगली कट जाती है, उसमें से खून बहने लगता है और उस खून को देख के वो और ज़्यादा विचलित हो जाता है और कंफ्यूज हो जाता है और उदास भी हो जाता है। मतलब वो फील करता है कि एक तो मेरी यहाँ इंसल्ट हो गई, सामान बिखर गया, ऊपर से मुझे चोट भी लग गई और उसमें से खून भी बह रहा है जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। और वो एक ऐसी स्थिति में पहुँच जाता है कि अपनी हेल्प भी नहीं कर सकता। उसके बाल जो हैं बिखरे हुए पड़े होते हैं। अब उसकी वाइफ जो है उसकी तरफ हैरानी से देखती है, बिना गुस्से किए हुए, पर भड़क रही होती है, पर वो शो नहीं कर सकती और उससे पूछती है मुझे विश्वास नहीं होता कि ये सब चीज़ें तुम अपने जीने के लिए करते हो। फिर वो जो राइटर है वो कहता है कि मुझे बहुत खेद है मैं शर्मिंदा हूँ कि जब भी मैं यात्रा करता हूँ तो मेरे साथ हमेशा ऐसे ही हादसे होते हैं। परंतु मुझे खेद है कि मैंने ऐसा किया। यानी कि वो कह रहे होते हैं कि मैं अफसोस करता हूँ कि मेरे साथ ऐसा ही होता है जब भी मैं यात्रा करता हूँ और ऐसे ही हादसे मेरे साथ होते रहते हैं। फिर वो अपने एक बार के इंसिडेंट के बारे में बताने लग जाते हैं कि किस तरीके से एरोप्लेन में जो वो बैठे होते यात्रा कर रहे होते हैं, उसी दौरान उनके जूते का जो लेस है वो खुल जाता है और उसे बांधने के लिए वो नीचे की तरफ झुकते हैं और तभी उनकी आगे वाली सीट वाला जो व्यक्ति होता है अपनी सीट को पूरा पीछे कर लेता है, यानी लेटा लेता है और वो सीट उनके सर पर लग जाती है और वो फंस जाते हैं और वो किस तरीके से अपने आप को वहाँ से निकाल पाते हैं, तो वो कंडीशन उनके लिए भी बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली थी और उस परिस्थिति से अपने आप को उन्होंने बहुत मुश्किल से निकाला। और फिर इसी तरीके से वो एक और इंसिडेंट बताते हैं कि किस तरीके से जो वो एरोप्लेन की यात्रा कर रहे थे, उसी दौरान उनके साथ में बैठी हुई एक छोटे कद की प्यारी सी लेडी के ऊपर उनकी सॉफ्ट ड्रिंक गिर जाती है और फिर जो फ़्लाइट अटेंडेंट होती है उसे आके साफ़ करती है, फिर उन्हें दूसरी सॉफ्ट ड्रिंक देती है। फिर कुछ देर के बाद वो दूसरी सॉफ्ट ड्रिंक भी लेखक के पास बैठी हुई लेडी के ऊपर दोबारा से गिर जाती है। फिर वो कहते हैं कि मुझे आज तक पता नहीं चला कि किस तरीके से ये हो गया। राइटर कहते हैं कि मुझे केवल यही याद था कि किस तरीके से जब वो लेडी दूसरा ग्लास लेके आती है, जो अटेंडेंट होती है वो दूसरा ग्लास जब लेके आती है तो उसके हाथ में जैसे ही पकड़ाते पकड़ाती है लेखक है तो वो हाथ से शेक करने लग जाता है और वो उस लेडी को यानी बगल वाली लेडी को देख ही रहा होता है कि किस तरीके से वो नाइनटीन फिफ्टी की डरावनी फ़िल्म की तरह, वो फ़िल्म का नाम बताते हैं यहाँ वो कहते हैं कि द अनडेड लिम्ब की तरह उसे मेरी तरफ बहुत ही डरावनी नज़रों से देख रही होती है और उसी बीच वो सॉफ्ट ड्रिंक जो है उस लेडी पर उसकी गोद में फिर से गिर जाती है। फिर जो ऑथर है वो कहते हैं कि वो लेडी जो थी बहुत ज़्यादा गुस्से से भर जाती है और ज़ाहिर सी बात है इतना सब हो जाने के बाद तो कोई भी व्यक्ति इस तरीके से रिएक्ट करेगा ही। तो वो बताते हैं कि वो लेडी जो है एक नन होती है, एक पुजारिन होती है और उसके मुँह से अपशब्द सुनना पब्लिकली सही नहीं होता और ज़ाहिर सी बात है इतना सब फेस करने के बाद कोई भी अपने आप को नहीं रोक सकता था। फिर जो ऑथर है वो कहते हैं कि ये मेरा प्लेन फ़्लाइट का सबसे बुरा अनुभव नहीं था क्योंकि इससे भी बुरा मेरे साथ हो चुका था। फिर उसके बाद वो फिर से एक इंसिडेंट के बारे में बताते हैं कि मैं किस तरीके से जब मैं हवाई हवाई यात्रा कर रहा था तो उस दौरान मैं अपने नोट्स बना रहा था, अपने नोटबुक में छोटे छोटे नोट्स बना रहा था। तो उसी दौरान क्या होता है कि वो अपने पेन के पीछे वाले हिस्से को चूसने लगता है, मुँह में ले लेता है और फिर उसे अपने साथ में ही बैठी हुई एक अट्रैक्टिव लेडी दिखती है।
जो कि उसके साथ की सीट पर ही बैठी हुई होती है तो वो उससे बातचीत करने लग जाता है। तकरीबन बीस मिनट जो है वो लोग ऐसी हँसी मजाक करते हुए अपना टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं। और उसके बाद क्या होता है, जो राइटर है कुछ देर के बाद बाथरूम के लिए जब जाता है तो देखता है कि पेन जो है लीक हो चुका था और उस बताता है कि मेरा मुँह, ठोड़ी, जीभ, दांत और मसूड़े अब जो है नीली स्याही से भर गए थे और वो इंक काफ़ी दिनों तक उसके पूरे मुँह पर लगी ही रहती है, यानी उसका निशान वो नहीं जाता। इन सब के बाद ऑथर बताते हैं कि मेरा विश्वास है कि अब आपको समझ आ गया होगा, यानी कि वो हमें बता रहे हैं कि जो भी मेरे साथ ये हुआ वो एक शिष्ट यानी कि अच्छा बिहेवियर नहीं था, हमेशा मेरे साथ उल्टा सीधा ही हुआ है। जितना भी मैं इन सब चीज़ों से बचने की कोशिश करूँ, गलतियाँ ना हों, कोई इंसिडेंट ना हो, मैं कंफ्यूज ना हूँ, पर वो चीज़ें हो ही जाती हैं। वो कहते हैं मैं अच्छा पर्सन, एक डिसेंट पर्सन बनने की बहुत कोशिश करता हूँ और वो दर्द मुझे हमेशा महसूस हुआ है। फिर ऑथर बताते हैं मैं इन सब चीज़ों से बचने की बहुत कोशिश करता हूँ, लेकिन मेरे साथ ये सब हादसे होते ही रहते हैं। फिर वो कहते हैं कि कभी मैं जो अपने खाने की मेज़ है उस पर बैठता हूँ और खाने के बाद जब उठता हूँ तो ऐसा नहीं होता कि मैं बिना कोई चीज़ गिराए वहाँ से उठ जाऊँ, यानी कि उसके आसपास ऐसा लगता है भूकंप आ गया, यानी कोई ना कोई चीज़ गिर ही जाती है उठते हुए। फिर वो कहते हैं जब मैं कार में बैठता हूँ तो दरवाज़ा बंद करते हुए उनका चौदह इंच का जो कोट है वो हमेशा बाहर ही लटका रह जाता है। और जब भी वो हल्के रंग के ट्राउज़र्स पहनते हैं तो पूरे दिन के लास्ट में, यानी कि पूरे दिन के अंत तक कोई ना कोई चीज़ या कोई ना कोई निशान उस पर लग ही जाते हैं, जैसे कि च्युइंगम के निशान, ice cream, cough syrup, motor oil, हमेशा कोई ना मतलब इन सब पर कभी बैठ जाते हैं या तो ये निशान उन पर लग ही जाते हैं और ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं नीट एंड क्लीन निकला हूँ। ये सब जो है वो अपने इंसिडेंट के बारे में बता रहे होते हैं कि जब भी वो यात्रा करते हैं तो उनके साथ क्या क्या चीज़ें होती हैं। अब वो जो है वापस से प्रेजेंट में आते हैं कि जब वो फ़्लाइट की यात्रा कर रहे होते हैं ना फैमिली के साथ, तो बताते हैं कि जब मैं हवाई जहाज़ में बैठा हुआ जब खाना दिया जाता है तो उनकी वाइफ कहती है बच्चों से कि डैडी के लिए जो खाने के टिफ़िन के ढक्कन है वो हटा दो और अपने सिर ऊपर करो बच्चों, देखो आपके डैडी जो है अब खाना खाने वाले हैं, मतलब कि कुछ ना कुछ ऐसा होने वाला है। तो वो कहते हैं कि ज़्यादातर मेरे साथ ये हादसे तब होते हैं जब मैं अपनी फैमिली के साथ होता हूँ और जब मैं बिल्कुल अकेला होता हूँ या यात्रा कर रहा होता हूँ अकेले, तो मैं इन सब चीज़ों को अवॉइड करता हूँ, मतलब कि खाना नहीं खाता, पानी नहीं पीता, जूते बांधने के लिए नीचे नहीं झुकता और कभी भी अपने मुँह के आसपास पेन नहीं रखता, बहुत शांति से बैठता हूँ और अपने हाथों को बाँध कर रखता हूँ ताकि मतलब आपस में एक से फंसा लेते हैं चेस्ट के पास कि ताकि मेरे हाथ से कोई गलती ना हो जाए या फिर कोई सॉफ्ट ड्रिंक किसी के ऊपर ना गिर जाए। इन सब चीज़ों में वो बताते हैं कि उन्हें कोई अच्छा तो नहीं लगता, पर क्या करें, इन सब चीज़ों से लॉन्ड्री के बिल में तो काफ़ी कमी आती ही है। देखिए जब वो अकेले होते हैं तो कुछ तौर पर, थोड़े ही तौर पर कहें तो वो इन सब चीज़ों से, इन हादसों से बच जाते हैं, वो ऐसा बता रहे होते हैं।
अब उसके बाद ऑथर कहते हैं कि कुछ माइल्स होते हैं, हवाई माइल्स, तो वो कहते हैं कि मैं कभी भी उन्हें इकट्ठा नहीं कर पाया क्योंकि वो हमेशा कार्ड जो है टाइम पर नहीं ढूंढ पाते, हमेशा उनका कार्ड जो है यहाँ वहाँ रह जाता है या वो भूल जाते हैं। तो वो कहते हैं कि मैं ऐसे बहुत से लोगों को जानता हूँ जिन्होंने बाली की फ़र्स्ट श्रेणी में यानी बा, बाली की फ़र्स्ट फ़्लाइट यात्रा का मज़ा लिया है, पर मैं उससे अभी तक वंचित नहीं हुआ हूँ। मीन्स कि उन्होंने अभी तक बाली की फ़र्स्ट फ़र्स्ट क्लास की यात्रा वो नहीं की है। वो कहते हैं कि मैं एक साल में एक लाख माइल की हवाई यात्रा कर चुका हूँ, लेकिन मेरे पास जो हवाई माइल्स इकट्ठी हुई वो हैं दो सौ बारह ही। और ऐसा क्यों होता है उनके साथ? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो हवाई माइल्स के बारे में यात्रा के दौरान कभी भूल जाते हैं या फिर पेपर की जांच करवाना भूल जाते हैं। फिर वो कहते हैं कि अगर मुझे याद रहता है तो मैं उनसे एयरलाइंस वालों से बोलता है कि हाँ मुझे जो है मेरे रिकॉर्ड कार्ड पर लिखो या आपने जो भी जानकारी जितनी भी मैंने माइल्स की हैं उनको आप लिख दीजिए। तो जांच के दौरान जो है वो इसको बताना क्लर्क को भूल जाते हैं। फिर वो कहते हैं कि कभी कभार जो क्लर्क है वो कहता है यहाँ जो चेकिंग वाले जो होते हैं एंट्री करने वाले इस चीज़ के लिए, वो कहते हैं कि आप इसको पाने के लिए सरकारी रूप से अधिकारी नहीं हैं, मतलब ये आपको नहीं मिलेगा क्योंकि कुछ ना कुछ उसके डॉक्यूमेंट्स में या कुछ ना कुछ गड़बड़ी होती है। फिर इसी तरीके से वो बताते हैं कि जनवरी की जब वो ऑस्ट्रेलिया के लिए हवाई यात्रा कर रहे थे तो उस दौरान भी वो बताते हैं कि उन्हें जिलियन हवाई माइल्स मिलने वाले थे, पर क्लर्क ने अपना सिर हिला दिया और उन्होंने जो अपना कार्ड दिखाया तो वहाँ वो उनके लिए सरकारी तौर पर अधिकारी नहीं थे। फिर जो ऑथर है वो पूछते हैं ऐसा क्यों है? फिर जो वहाँ क्लर्क वो बताते हैं कि टिकट जो है बी ब्राइसन के नाम पर है और कार्ड डब्लू ब्राइसन के नाम पर है। फिर वो कहते हैं कि मैं उन्हें बताने की बहुत कोशिश करता हूँ, उन्हें समझाने की कोशिश करता हूँ कि बिल और विलियन में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बाय मिस्टेक ही ऐसे प्रिंट हो गया है। जो वो क्लर्क होती है वो नहीं मानती और अब वो कहते हैं कि आखिरकार मुझे जो फ्लाई माइल्स जो हैं वो नहीं मिल पाते और वो बाली की फ़र्स्ट फ़्लाइट की जो यात्रा है वो भी नहीं कर पाते। अब वो बताते हैं कि उन्हें जो है हवाई माइल्स नहीं मिल पाते और वो कहते हैं कि अब मुझे बाली की फ़र्स्ट क्लास की जो यात्रा के लिए जो माइल्स मिलने वाले थे वो नहीं मिल सकते और मैं फ़र्स्ट फ़्लाइट की जो यात्रा है वो भी नहीं कर पाऊँगा और शायद ये मेरे लिए सचमुच अच्छा ही है क्योंकि मैं।
उतनी दूर की यात्रा जो है बिना खाए पिए नहीं कर सकता था। और इसके पीछे रीज़न क्या था कि यही कि उनके साथ कुछ ना कुछ इंसिडेंट होते ही रहते, कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ होते ही रहते और वो कंफ्यूज होते ही रहते। तो यहाँ इस चैप्टर में जो ऑथर है वो बताते हैं कि किस तरीके से उनके साथ कोई ना कोई हादसे जो हैं होते ही रहते हैं और वो काम जो लोग इजी तरीके से कर सकते हैं वो उनके लिए कितने डिफ़िकल्ट और कंफ्यूजिंग भरे होते हैं।